12th के बाद स्टूडेंट सोचने लगते हैं कि उसे किस क्षेत्र में जाना है। किसी को इंजीनियरिंग तो किसी को मेडिकल क्षेत्र में जाना होता है, तो किसी को एग्रीकल्चर के क्षेत्र में भी जाना बहुत ही पसंद है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BscAgrculture कोर्स के बारे में। बता दें कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। लगभग साठ से सत्तर प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर होते हैं। आज हम कृषि और कृषि को और भी डेवलप करने के लिए BscAgrculture कोर्स के बारे में बात करेंगे। ये तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें और BscAgrculture कोर्स के बारे में समझें। तो सबसे पहले तो BscAgrculture, बीएससी का फुल फॉर्म होता है bachelor of science in agriculture, ठीक है। इस BscAgrculture में हम विभिन्न तरह के एग्रीकल्चर टूल्स के बारे में जानेंगे, एग्रीकल्चर को कैसे बढ़ाया जाए, कैसे तरक्की किया जाए, उन्नति किया जाए, इनके बारे में हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले तो BscAgrculture कौन कर सकता है, इनके बारे में बात करेंगे हम लोग। इनकी क्वालिफिकेशन क्या है, योग्यता क्या है। तो बता दें कि BscAgrculture की योग्यता जो है वो साइंस स्ट्रीम्स होना चाहिए 12th क्लास में, और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथ भी होना चाहिए। तो मैथ वाले भी यहाँ पे ये BscAgrculture की कोर्स कर सकते हैं। और बता दें कि आर्ट्स और कॉमर्स वाले BscAgrculture नहीं कर सकते हैं। जिसका भी 12th क्लास में आर्ट्स और कॉमर्स है वो BscAgrculture के लिए एलिजिबिलिटी, एलिजिबल नहीं है। अब हम बता दें मार्क्स के बारे में, तो 12th क्लास में कम से कम 50% मार्क्स होने ही चाहिए, तभी वो BscAgrculture के लिए योग्य है। अब हम बात करेंगे एडमिशन प्रोसेस की। एडमिशन प्रोसेस क्या है, तो एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, I C A R, A I E E के द्वारा एंट्रेंस एग्जाम ली जाती है, A P E M A C E T के द्वारा, सी यू ई टी के द्वारा, सी जी पी ए टी के द्वारा। तो कई तरह के एंट्रेंस एग्जाम लिए जाते हैं। और प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन भी होता है, फीस उसमें बहुत ज़्यादा लगता है। अब हम बात करेंगे अवधि के बारे में, ड्यूरेशन के बारे में। तो बता दें कि ये कोर्स 4 साल की होती है, जिसमें 3 साल पढ़ाई होती है और 1 साल प्रैक्टिस होता है, ठीक है। और हम बात करेंगे अब फीस के बारे में, इनकी फीस कितनी होती है। तो बता दें कि फीस जो वो डिपेंड करता है कॉलेज पे। अप्रॉक्स फीस हम बता देते हैं 2 से 3 लाख पड़ती है कंप्लीट फीस 4 इयर्स की। और कहीं कहीं बड़े कॉलेज में 6 से 10 लाख के बीच भी लगती है, 4 से 6 लाख के आप आसपास भी लगती है। तो ये डिपेंड करता है कॉलेज पे। अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर करने के बाद किस फील्ड में आपको जॉब मिल सकता है, इसके जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करेंगे। तो पहला तो आप एग्रीकल्चरिस्ट बन सकते हैं, एग्रीकल्चर ऑफिसर्स बन सकते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट्स में। और दूसरा, तीसरा असिस्टेंट प्लांटेशन मैनेजर भी बन सकते हैं, एग्रीकल्चर टेक्नीशियन बन सकते हैं और एग्रीकल्चर रिसर्च साइंटिस्ट भी बन सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे टॉप यूनिवर्सिटी के बारे में। एमआईटी यूनिवर्सिटी है, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है, भारत यूनिवर्सिटी है, अन्नामलाई यूनिवर्सिटी है, तमिलनाडु यूनिवर्सिटी है, बीएचयू है, गुरु नानक यूनिवर्सिटी है। तो ये कुछ टॉप कॉलेजेस हैं जो BscAgrculture करवाती है। तो दोस्तों, कैसा लगा ये आपको BscAgrculture के बारे में विशेष जानकारी? अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।